इस सवाल को पहले अटेम्प्ट करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें जान लो जो तुम लोग बचपन में पढ़ते हो और उसको फिर अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है? और इस टाइप के सवाल अगर आगे फ्यूचर में कभी टैकल करते हो, इस टाइप का पैटर्न अगर कभी देखते हो तो ऐसा ही करोगे, इस बात को ध्यान रखना। जैसे कोई भी एक रैंडम नंबर उठा लो, लेट से मैंने एक रैंडम नंबर उठा लिया है 19, इस 19 को मुझे 4 से डिवाइड करना है, तो कैसे करेंगे? फोर फोर सा ये हो जाएगा 16, यहाँ पे बचेगा आप लोगों का 3। अब यहाँ चेक करें, ये जो 3 तुम्हें मिल रहा है, this three is nothing but it is known as what आप लोगों का रिमाइंडर, बचपन में पढ़ा है। ये जो ऊपर में आता है ये वाला part, this part is known as what आप लोगों का क्वोशेंट। अब बचते हैं दो, कई लोगों को इन दो पार्ट में ही सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है करके, ठीक है। तो अभी ऐसे केस में सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जो डिवाइड करता है, कौन डिवाइड कर रहा है तुम लोगों का 4, तो डिवाइड करने वाले को हम लोग एक्चुअल में क्या कहते हैं, divisor, ये। और जो डिवाइड होता है यानी कि कौन डिवाइड हो रहा है, 19, ठीक है। तो जो डिवाइड होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, डिविडेंड कहते हैं, ये ऐसे। तो डिवाइड करने के वक्त या डिवाइड करने के बाद टोटल 4 पैरामीटर्स होते हैं जिनके बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, क्वोशेंट, रिमाइंडर, डिविडेंड, divisor. इसमें कहीं देखना गलती नहीं होती है सिवाय डिविडेंड और divisor के। इसमें सबसे ज़्यादा लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है करके कि डिविडेंड कौन है और divisor कौन है। रिमाइंडर और क्वोशेंट में कोई गड़बड़ नहीं करता। हाँ, अब अगर तुम रिमाइंडर और क्वोशेंट में ही गड़बड़ करने लगोगे तो फिर तो वो तुम्हारे महान किस्सों में गिना जाएगा, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा बचपन में ये भी एक चीज़ सीखी जाती है करके, एक तुम्हारे पास इस तरीके का कोई रूल होता है करके जिसको तुम लोग वेरीफाई करते हो, ठीक है। जैसे ये वहाँ पे लिखा रहता है कि डिविडेंड इक्वल्स टू what, आपका divisor, ठीक है, जो भी तुम लोगों का divisor है, मल्टीप्लाई बाई आपका quotient और प्लस में क्या रहता है तुम लोगों का रिमाइंडर, ये वाली चीज़, ठीक है। तो ये वाली चीज़ भी हम लोगों ने लोअर स्टैंडर्ड में सीखी है। बस अभी इसी कंसेप्ट को हमें अप्लाई करना है और इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो अभी इस क्वेश्चन को ठीक ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, इफ 460 इज डिवाइडेड, तो ये पहली लाइन ही तुम्हें बता रही है कि इस क्वेश्चन में जो डिवाइड हो रहा है, ठीक है, जिसका डिवीजन हम कर रहे हैं वो कौन है आप लोगों का 460। तो यानी कि इस क्वेश्चन का गिवन पार्ट पहले आ गया कि 460 is nothing but it is your dividend करके, ये आ गया हम लोगों का डिविडेंड। अब चेक करते हैं कि इसे कौन डिवाइड कर रहा है। <coughs> Sorry, is divided by a natural number, उसे एक natural number डिवाइड कर रहा है। तुम्हें नहीं पता कि वो natural number क्या है, क्योंकि वही तुम लोगों को एक्चुअल में फाइंड भी करना है, राइट। क्योंकि बोला है ना फाइंड डिवाइड करने वाला इज नोन एज divisor, और divisor को ही देखो उन्होंने फाइंड करने को भी बोला है। तो बस इतना पता है कि वो एक natural number है, तो इसका मतलब ये तो समझ में आ गया कि इसका जो भी divisor होगा उस divisor की शुरुआत 1 से होगी और 1 के बाद का वो कोई भी नंबर हो सकता है, वो ज़ीरो नहीं हो सकता और कोई निगेटिव क्वांटिटी नहीं हो सकती। तो divisor हमें फाइंड करना है, तो हम ये अज्यूम कर लेते हैं कि इस क्वेश्चन में हम लोगों का divisor क्या है, एक एक्स है, और एक्स बेसिकली क्या है, आपका एक natural number है। अच्छा, और इस क्वेश्चन में क्या बोला है, अच्छा यहाँ पे देखो साफ साफ वर्ड में लिख के दिया है करके कि इस क्वेश्चन का रिमाइंडर बराबर कितना है, वन है करके। तो ये वन कौन है इस क्वेश्चन में हम लोगों का रिमाइंडर। तो डिविडेंड पता चल गया, divisor हमने अज्यूम कर लिया, रिमाइंडर हमको दिया है। अब बातचीत आती है क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन के बारे में इंफॉर्मेशन तो दी हुई है कि सिक्स मोर, सिक्स मोर मतलब सिक्स प्लस फाइव टाइम्स, यानी कि फाइव मल्टीप्लाई किससे के साथ मल्टीप्लाई करना है मुझे, divisor के साथ। तो divisor मैंने कितना माना है, एक्स। तो ये कौन है मेरा, ये six plus five x, this is my what quotient. तो इस तरीके से मेरे को उस पर्टिकुलर इक्वेशन में दो चीज़ें गिवन थी, डिवाइज, डिविडेंड एंड रिमाइंडर, वो हमने लिख लिया, और उसके अलावा divisor को हमने एक्स अज्यूम कर लिया एंड क्वेश्चन के लिए कंडीशन दी थी वो हम लोगों ने लिख ली। अभी इसमें सबसे पहला जब तुम क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करोगे तो यहाँ पे लेट करना पड़ेगा। तो लेट हम किसे कर रहे हैं, हम divisor को लेट कर रहे हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा लिखेंगे करके कि let x be the divisor, ठीक है, कि एक्स आपके उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का क्या है, divisor है। अब किसका divisor है, ऑफ 460, ठीक है, किसका divisor है, 460 का। एंड एक और इंफॉर्मेशन हम लोगों को यहाँ पे लिख देनी चाहिए कि x is a natural number, क्योंकि क्वेश्चन में बोला गया है ना करके। मैं अगेन फिर से वही वाली चीज़ बोल रही हूँ कि मैं जिस तरीके से स्टेटमेंट्स बना के लिख रही हूँ, आपको उस तरीके से मेरी कार्बन कॉपी करनी है ऐसा ज़रूरी नहीं है। अलग अलग इंसान के चीज़ों को एक्सप्रेस करने के वेज इंग्लिश में अलग हो सकते हैं, बस उसमें थोड़ा ग्रामर का ध्यान रखना। अगर ग्रामर का ध्यान नहीं रख सकते कि या फिर ये नहीं समझता है कि is, of, in, the, at, on ये क्या लगाना है, कब लगाना है, तो फिर तो एक ही ऑप्शन बचता है कि जो स्टेटमेंट आपके टीचर्स आपको लिखा के दे रहे हैं उसी चीज़ को कैसे फिर आपको याद करना पड़ेगा। एंड मैं बता देती हूँ मोस्ट ऑफ द आबादी यही करती है, उसमें मैक्सिमम लोग आपको यही दिखेंगे कि जो टीचर ने लिखा दिया उसी चीज़ को लिख देंगे। उसमें अपना एफर्ट डालो कि तुम स्टेटमेंट को खुद कैसे लिखना चाह रहे हो, इससे तुम्हारा भी इंप्रूवमेंट होता है थोड़ा थोड़ा। अदरवाइज किसी वो किसी और के वर्ड्स है ना उसमें मत रहो, ठीक है। अच्छा, अब आगे तो इस क्वेश्चन में हम लोगों ने divisor को अपना क्या ले लिया है, एक्स। तो अब यहाँ पे ना सारी चीज़ें मैं लिख लेती हूँ एक एक करके लाइन से। इस क्वेश्चन में हम लोगों ने सबसे पहले divisor को कितना माना है, एक्स। इस क्वेश्चन में जिसको डिवाइड हम लोग कर रहे हैं यानी कि डिविडेंड, वो कितना है आपका 460। इस क्वेश्चन में आप लोगों को रिमाइंडर ये वाली चीज़ कितनी दी हुई है, वन। और यहाँ पे जो क्वेश्चन निकल के आया है वो क्वेश्चन कितना आया है उसको एक बार चेक कर लेते हैं। क्या लिखे थे हम, सिक्स प्लस फाइव एक्स, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा सिक्स प्लस फाइव एक्स करके, ये ऐसे बराबर। अच्छा, अब उसके बाद क्वेश्चन में क्योंकि अदर कोई कंडीशन दी ही नहीं है, तो अब इसमें इस पॉइंट पे आने के बाद कई लोगों की गाड़ी अटक जाती है कि अब क्या करें। जैसे एज वाला सवाल होता है तो ऐसे बोलता है ना five years earlier, ten years later का प्रोडक्ट इतना इतना, वगैरह वगैरह कुछ भी देता है, यहाँ तो कुछ दिया ही नहीं है। तो याद रखना ये डिविडेंड, divisor, रिमाइंडर, quotient वाले सवालों में आपको ये चीज़ यूज़ करनी पड़ती है, ये, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा लिखेंगे, ठीक है, करके कि यूजिंग करके क्या यूज़ कर रहे हैं हम लोग हमारा, कि आप लोगों का जो डिविडेंड है तो डिविडेंड इक्वल्स टू कितना आ जाएगा आपका divisor मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे कितना आ जाना है quotient और प्लस रिमाइंडर करके, ठीक है। अच्छा, अब बस वैल्यू पुट कर दो, जैसे मैं रिमाइंडर को आर ई एम इस पॉइंट पे छोड़ दे रही हूँ, तुम वैसा मत करना। तो डिविडेंड कितना हो जाएगा यहाँ पे फोर सिक्सटी, divisor कितना हो जाएगा आप लोगों का एक्स मल्टीप्लाई बाय quotient, तो quotient कितना है सिक्स प्लस फाइव एक्स और रिमाइंडर कितना है प्लस वन। तो ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं, तो यहाँ से ये चीज़ कितनी आ जाएगी five x square plus six x आएगा। फोर सिक्सटी को अगर मैं वहाँ माइनस में ले जाऊँ तो ये चीज़ हो जाएगी तुम लोगों के पास minus of four fifty nine equal to zero. अब देखो इस चीज़ को ना स्प्लिट करने की हिम्मत बिल्कुल मत दिखाना, जैसे मैं भी नहीं दिखा रही हूँ राइट now, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं इसकी मिडिल टर्म स्प्लिटिंग ढूंढ नहीं सकती, बट कहाँ मतलब क्यों अननेसेसरी मैं अपना टाइम किसी नंबर की या किसी क्वाड्रेटिक की मिडिल टर्म स्प्लिट ढूँढने में वेस्ट करूँ, इतना टाइम नहीं है ना मेरे पास। तो सीधा सीधा हम लोग इसका, अगर मैं एग्जाम दे रही होती तो मेरी अप्रोच यही होती कि तुरंत इसमें फॉर्मूला मेथड लगाओ, ठीक है। अब अच्छा, इससे मैं अगेन तुम्हें एक और चीज़ बताती हूँ। होता कैसा है कि जो स्टेट बोर्ड का पैटर्न है वो किस तरीके से रहता है कि तुम्हारी बुक के सवालों की वैल्यूज तक चेंज नहीं होती है, ऑलमोस्ट चेंज नहीं होती है। तो आपको जब एक बार एक इंसान करता क्या है, जैसे लेट से मैंने इसकी स्प्लिटिंग कर ली, तुम्हारे टीचर ने इसकी स्प्लिटिंग कर ली, उन्होंने तुम्हें स्प्लिटिंग बता दी, राइट। तो तुम लोग क्या करते हो, उस सोल्यूशन को अपनी कॉपी में लिख लेते हो और वो कैसा बार बार इतनी बार प्रैक्टिस कर लेते हो कि वो ऑलमोस्ट तुम्हें कह सकते हो कि तुम मैथ्स रट ही लेते हो, तुम्हें वो स्प्लिट करने वाली वैल्यूज तक याद हो जाती हो। तुम्हें पता है कि वैल्यू तो क्वेश्चन में चेंज होती नहीं है, बहुत ही रेयर केस में चेंज होता है, ठीक है, छोटे छोटे सवालों में छोटी छोटी चीज़ें चेंज होती है, अदरवाइज इस तरीके से मैक्सिमम चीज़ों में आपकी वैल्यूज तक चेंज नहीं होती। तो तुम वही की वही स्प्लिटिंग लिख के आते हो। बट तुम खुद सोचो, अगर एग्जाम में तुम्हारे पास कोई एक नया सवाल आ जाए तो उस वक्त क्या तुम इस तरीके से अपना टाइम वेस्ट करोगे क्या, राइट? नहीं करोगे। तो अभी देखो, तुम ये तीसरी बैच हो जो इस बुक को पढ़ रही हो, तो ऑलमोस्ट मैं इसी सेम बुक को दो साल से पढ़ा रही हूँ, तो मेरा तो तीसरा साल है, लेकिन तीनों साल मैंने एक्चुअल में कभी भी किसी को भी इस इक्वेशन में ये नहीं कहा करके कि तुम इसको करके मैं स्प्लिट बता देती हूँ, तुम उस स्प्लिटिंग को याद कर लो। हमेशा जो चीज़ नेचुरल होती है ना, जैसे अगर मान लेते हैं मैं तुम्हें सुई चुबाऊंगी तो तुम्हारा या नॉर्मल लोगों का तो नेचुरल यही रहेगा ना करके कि वो हाथ पीछे करेंगे करके कि मुझे नहीं चुबानी वानी है सुई, तो वैसे ही एक नेचुरल आपके अंदर ये चीज़ आनी चाहिए एक मैथ सॉल्व करने वाले के अंदर कि क्या अभी करना चाहिए। तो अगर मैं मेरा बोर्ड एग्जाम्स लिख रही होती तो मैं कभी भी इसमें स्प्लिटिंग में अपना वक्त बर्बाद नहीं करती। तो तुम भी याद रखना, हो सकता है तुम लोगों को फैक्टर्स इसके पता चल जाए, उसके बाद तुम इसके फैक्टर्स याद रख लो, बट अगर कल को कोई नई इक्वेशन को भी टैकल करते हो और भी इस तरीके की गंदी, तो स्प्लिटिंग में अपना हाथ जलाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, तो फॉर्मूला मेथड हम लोग यूज़ करते हैं। एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस बी, यहाँ आ जाएगा प्लस माइनस अंडर रूट में कितना हो जाएगा ये b square minus four a c upon में टू ए। ठीक है, मैं जब फॉर्मूला मेथड तुम्हें सिखाई हूँ तो मैं b square minus four a c अलग से निकालती थी, तुम अलग से निकाल के भी पुट कर सकते हो या फिर यहीं के यहीं भी पुट कर सकते हो। ठीक है, तो देखो बी कितना है माइनस ऑफ सिक्स, यहाँ आ जाएगा plus minus under root of देखो बी स्क्वायर, तो बी का स्क्वायर यानी कि थर्टी सिक्स हो गया, माइनस में बीच में फोर ए आ गया आपका फाइव, तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ स्टेप। अच्छा सी क्या है माइनस फोर फिफ्टी नाइन ये है अपॉन में टू ए, तो वो हो जाएगा टेन। उसके बाद यहाँ आ जाएगा माइनस सिक्स, यहाँ प्लस माइनस ये अंडर रूट में, यहाँ thirty six minus minus plus हो जाएगा। फोर फिफ्टी नाइन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना है, तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करने से बेटर है कि टू से मल्टीप्लाई करो तो नाइन वन एट होता है, और नाइन वन एट के पीछे बस एक ज़ीरो लगा दो, डिवाइड बाय टेन। ठीक है, अब अच्छा nine one eight zero plus में यहाँ कितना आ गया थर्टी सिक्स आ गया, तो ये चीज़ बन जाएगी minus six plus minus under root of nine two one six upon में कितना ये टेन। ऐसे अब देखो कई लोगों को ना इतना बड़ा नंबर का स्क्वायर रूट देखकर हार्ट अटैक आ जाता है, तो जिन लोगों को हार्ट अटैक आता है उन लोगों के लिए नाइन्थ स्टैंडर्ड में एक तरीका था आप लोगों का प्राइम फैक्टराइजेशन। ठीक है, जो तुम सभी को आता है, रैशनलाइजेशन करते वक्त अपन लोग बहुत ज़्यादा उसका यूज़ भी करते हैं, बट इसमें मैं तुम लोगों को एक चीज़ बताती हूँ कि मैं अगर इस सवाल को अटेम्प्ट कर रही होंगी तो मैं कैसे करूँगी। मैं दोनों तरीके बताती हूँ, तुम लोग अपने आप को जिस चीज़ में कंफर्टेबल फील करो वो वाला करना। अब जैसे आ, मैं एक नंबर चूज़ करती हूँ, लेट से मैंने चूज़ किया हंड्रेड, ठीक है, इसको रफ वर्क में कंसिडर करोगे, इसको अपने फेयर में कंसिडर मत करना। मैंने एक नंबर चूज़ किया हंड्रेड और मैं कहती हूँ हंड्रेड का स्क्वायर करो, तो हंड्रेड का स्क्वायर वो बच्चे के समान मत करना, हंड्रेड इंटू हंड्रेड, राइट, थोड़ा बी मैच्योर। वन का स्क्वायर वन होता है और आपके ओरिजिनल क्वेश्चन में दो ज़ीरो है, तो स्क्वायर होने के बाद डबल हो जाएगा, यानी कि टोटल कितने हो जाएंगे इस तरीके से चार हो जाएंगे, ये ऐसे। तो यानी कि अगर मैं इसको अपने स्टेटमेंट में वर्ड्स में रीड करूँ तो ये कितना है दस हज़ार, और मुझे जिस चीज़ का स्क्वायर रूट निकालना है वो कितना है नौ हज़ार। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो यानी कि अगर मैं हंड्रेड वाला नंबर लेती हूँ तो उसका स्क्वायर आता है दस हज़ार, बट मुझे जिस चीज़ का स्क्वायर रूट निकालना है वो है नौ हज़ार। तो इसका मतलब हंड्रेड या हंड्रेड के बाद आने वाले कोई भी नंबर हमको कभी भी स्क्वायर में चेक करने के लिए लेना ही नहीं है। ठीक है, फिर हंड्रेड के बाद मैंने एक नाइन्टी का स्क्वायर निकाल के देख लिया, तो नाइन का स्क्वायर कितना होता है एटी वन, और क्योंकि आपके क्वेश्चन में एक ज़ीरो तो स्क्वायर के बाद डबल हो जाएगा, तो ये देखो कितना है एट्टी ए आठ हज़ार एक सौ रुपये, और ये कितना है नौ हज़ार, राइट। तो इसका मतलब जो मेरा नंबर है मतलब नाइन टू वन सिक्स जिस चीज़ का स्क्वायर रूट है वो नाइन्टी और हंड्रेड के बीच का नंबर है। ठीक है, वो किसके बीच का नंबर है नाइन्टी और हंड्रेड के बीच का, ना तो नाइन्टी ना तो हंड्रेड, नाइन्टी और हंड्रेड के बीच का, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five. अच्छा एक और चीज़, एक नाइन्टी फाइव का स्क्वायर निकालते हैं। मैंने तुम लोगों को इसके स्क्वायर निकालने की ट्रिक भी बताई है लास्ट ईयर, तो फिर से मैं एक बार बता देती हूँ।
जैसे फाइव है तो फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव ये सिर्फ ट्रिक उन्हीं के लिए वैलिड है जिनके आखिरी में फाइव लिखा हो। और नाइन है तो नाइन के आगे में कौन सा नंबर आता है? टेन। तो नाइन टेन जा नाइन्टी, ये ऐसे, तो ये हो गया नाइन ज़ीरो टू फाइव। तो अब ये जो नंबर है वो कितना है? ये तो नाइन टू वन सिक्स है और नाइन्टी फाइव का स्क्वायर तो नाइन ज़ीरो टू फाइव आ रहा है। तो इससे ये बात भी हमको समझ में आ गई कि ये जो नंबर है, ठीक है, नाइन टू वन सिक्स, इसका स्क्वायर आपको नाइन्टी फाइव और हंड्रेड के बीच में मिलेगा, नाइन्टी और नाइन्टी फाइव के बीच में नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि नाइन टू वन सिक्स है ना, जब नाइन्टी फाइव का स्क्वायर नाइन ज़ीरो टू फाइव आ रहा है तो नाइन टू वन सिक्स का तो ऑब्वियसली उससे बड़ा ही नंबर आया रहेगा कोई। तो नाइन्टी फाइव और हंड्रेड के बीच के नंबर कौन कौन से? तो पहले लिख लेते हैं ninety five, ninety six, ninety seven, ninety eight, ninety nine और ये हंड्रेड। अभी देखो हंड्रेड नहीं हो सकता क्योंकि दस हज़ार आता है उसका, नाइन्टी फाइव नहीं हो सकता क्योंकि नाइन ज़ीरो टू फाइव आता है। बीच में बचते हैं सिर्फ चार नंबर। अब अगेन इसमें कई लोग ऐसे पगले होंगे कि जो चारों नंबर का स्क्वायर निकाल निकाल के देखेंगे। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि तुम पगले हो करके तुमसे नहीं बनता है, लेकिन कैसा होता है जो अपन लोअर स्टैंडर्ड में चीज़ें जब सीखते हैं, ठीक है, जब तुम लोगों ने first time square root and cube root वगैरह सब निकालना सीखा होगा, उस वक्त तुम्हें किस तरीके से सिखाया गया होगा, उस वक्त तुमने क्यूब एंड क्यूब रूट के कितने कैसे कठिन सवाल किए हैं, अपनी मेंटालिटी तुम्हारी कैसे डेवलप की है, वो डिपेंड करता है कि तुम्हारी कैलकुलेशंस आगे जाके यानी कि टेंथ और नाइन्थ में जाके क्या होगी। ठीक है, वन डे ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है, बट हाँ अगर कोई तुम्हें दूसरा सिखा रहा है कि इस चीज़ को ऐसे किया भी जा सकता है लॉजिकली, तो फिर उसको सीखना चाहिए। ठीक है, अदरवाइज तुम करते रह जाओगे, एक एक नंबर का स्क्वायर निकाल निकाल के देखोगे एंड फाइनली फिर बोलोगे हट यार करके स्क्वायर तो आ ही नहीं रहा, इससे अच्छा जो मैडम ने जो लिखवाए रूट्स वो रट लो, राइट। अपने आप को इस साइड से देखो, इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखो कि अगर ये सवाल पेपर में आया होता और इसको मैंने प्रीवियसली कभी सॉल्व नहीं किया होता तो मैं कैसे करता, राइट। तो अब देखो यहाँ पे 96, 97, 98, 99 ये चारों में से किसी का भी हो सकता है। तुम ना बस इतना देखो कि जिस चीज का तुम्हें स्क्वायर ढूंढ रहे हो उसके आखिरी में क्या लिखा है, सिक्स लिखा है। अब यहाँ पे ये मत बोल देना कि ये 96 का होगा, वैसे है वो 96 का ही, लेकिन फिर भी उसके सिक्स को देख के यहाँ पे सिक्स मत बोल देना। देखो 96 का जब तुम स्क्वायर करोगे, ये ऐसे बच्चों समान, ये ऐसे बच्चों समान, तो सिक्स सिक्स का कितना होता है थर्टी सिक्स। आगे कुछ भी आता हो, हम्म, आगे कुछ भी आता हो, बट इसके पास आखिरी डिजिट में तो सिक्स ही आएगा ना। तुम अगर 97 सेवन इंटू नाइन्टी सेवन करोगे तो सेवन सेवन का कितना होता है फोर्टी नाइन, तो यानी कि वहाँ पे यूनिट डिजिट क्या क्रिएट होगी नाइन। हमें तो यूनिट डिजिट सिक्स चाहिए, तो जब हम 96 का स्क्वायर करेंगे तो यूनिट प्लेस पे क्रिएट होगा सिक्स, जब 97 का स्क्वायर करेंगे तो यूनिट प्लेस पे क्रिएट होगा नाइन, और जब हम 98 का स्क्वायर करेंगे तो उसके यूनिट प्लेस पे क्रिएट होगा फोर। कैसे फोर? 98 में जो एट है उस एट का स्क्वायर 64 और 64 की यूनिट डिजिट फोर।
और जब 99 का करोगे तो खुद ही बताओ कि कैसे क्रिएट होगा। 99 में 9, ठीक है, 9 का स्क्वायर 81 और 81 यानी कि 1, ठीक है, तो यानी कि ये किसका स्क्वायर होगा, 96 का। तुम चेक कर लेना, मुझे पता है क्योंकि कि वो 96 का है, तो मैंने यहाँ लिख दिया minus six plus minus ninety six upon में टेन। चलो यहाँ तक पहुँच गए हम लोग सक्सेसफुली। अच्छा, अब इसके बाद भी लोगों को गलती करने का शौक चढ़ता है, वो ऐसा उनकी बड़ी इच्छा होती है करके कि ये वाली कैलकुलेशन करते हैं वो लोग, ये लेजेंडरी कैलकुलेशन। अरे महान प्राणी हो, ये लेजेंडरी कैलकुलेशन आपको ना करनी है, ठीक है, ये लेजेंडरी कैलकुलेशन ऐसे नहीं की जाती। आपको अगर कैंसिल आउट करना है तो टेक आउट कॉमन। कॉमन कैसे निकालोगे बताओ? यहाँ से एक बार इस x की वैल्यू को पहले चलो कॉमन निकाल लेते हैं, टू कॉमन निकाल लो, तो क्या बचेगा, माइनस थ्री प्लस माइनस यहाँ पे कितना आ जाएगा फोर्टी एट अपॉन में टेन। अब ये टू वन ज़ा और ये कितना हो गया फाइव ज़ा, ऐसे कैंसिल आउट करते हैं। अब यहाँ से x की दो वैल्यू बनेगी, minus three plus forty eight upon में फाइव, एक ये बनेगी और दूसरी बनेगी x equal to minus three minus forty eight upon में कितना बनेगा फाइव। तो यहाँ से x की एक वैल्यू आ जानी है आप लोगों के पास फोर्टी फाइव बाई फाइव, तो यहाँ से x की क्या वैल्यू आ जाएगी नाइन। और यहाँ से अगर तुम x की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो ये आएगी minus fifty one by five. Point पे मत निकालो, जैसा है वैसे ही रहने दो। अच्छा, अब इस क्वेश्चन में हमने x assume किस चीज़ को किया था, राइट। ये जो क्वेश्चन हम किए हैं इस क्वेश्चन में x क्या है, पहले ही बार बता दिए थे कि x एक natural number है और natural number वन से शुरू होते हैं, नेगेटिव नहीं होते कभी भी। तो इसका मतलब minus fifty one by five को हम लोग क्या करेंगे, रिजेक्ट करेंगे। तो यहाँ से हमें ऐसा लिखना पड़ेगा करके कि यह x equal to minus fifty one upon five is rejected करके, ठीक है। वहाँ पे इस तरीके से मेंशन करना पड़ेगा, क्यों रिजेक्ट कर रहे हैं हम लोग, उसका रीज़न भी देना पड़ेगा। तो इसका रीज़न होगा because x is a natural number, ठीक है, क्योंकि x यहाँ पे क्या है आपका natural number, तो देयरफॉर x की वैल्यू कितनी आई हम लोगों के पास, नाइन करके आई, ठीक है। अब तुम खुद सोचो, अगर तुम मिडिल टर्म स्प्लिट अप कर रहे होते तो तुम्हें कितना टेंशन आता। मैं बताती हूँ उसके स्प्लिट क्या होता है, क्योंकि मैं ये करवा चुकी हूँ सवाल सबसे, तो मुझे तो देखो दो साल में चीज़ें याद ही हो गई हैं, बट फिर भी इसके अगर मैं तुम्हें बताती हूँ इसके फैक्टर्स आते हैं फोर्टी फाइव और फिफ्टी वन, और ये फैक्टर्स ढूंढने में ना टाइम लगता है बहुत, ठीक है। जिसने एक बार निकाल लिया है, और मैं बताती हूँ निकालते निकालते कोई नहीं हो तुम लोग, वो सिर्फ टीचर का उठा के लिख देते हो, ठीक है। तो ये ये क्यों करना, मैं खुद अगर बोर्ड एग्जाम दे रही होती ना मैं ये करती ही नहीं, मैं तो यही करती। मुझे ये काम बहुत पसंद आता है, ये वाला काम, सोचना कि अच्छा ये स्क्वायर रूट किसके बीच का होगा, ठीक है। और अच्छा एक बार जैसे कंफर्म जब हो जाओ ना कि इसका हो सकता है, तो एक बार निकाल के चेक भी कर लिया करो, ठीक है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू नाइन आ गई। तो अब देखते हैं क्या पूछा है क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन में वो तुमसे बोल रहा है find quotient and divisor. Quotient भी ढूंढना है, divisor भी ढूंढना है। तो divisor तो खुद आपका एक्स ही था, वो तो हमने ढूंढ लिया। क्वोशेंट क्या है, quotient ये है, बस वहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट करनी है। तो बस अब लिख देते हैं स्टेटमेंट्स को हम लोग फिर।
तो देयरफॉर इस क्वेश्चन में हम लोगों का जो divisor है वो divisor कितना है? नाइन। और अगर इस क्वेश्चन में मुझे quotient कैलकुलेट करना है तो quotient तुम लोगों का कितना होगा? Five x plus six, right? ये होगा फाइव एक्स प्लस सिक्स, तो एक्स की जगह पे आ जाएगा नाइन और प्लस सिक्स, तो फाइव नाइन ज़ा forty five, forty five plus six यानी कि कितना आया? Fifty one. तो यहाँ से divisor निकल के आ गया नाइन एंड यहाँ से आप लोगों का quotient निकल के आ गया कितना? Fifty one. अब लास्ट लाइन लिख लेना कि therefore quotient and divisor are fifty one and nine respectively करके, ठीक है? ओके फिर।